आपको अफ्रीकन स्लेव्स के बारे में तो पता होगा, कैसे कुछ यूरोपियंस अफ्रीकन ब्लैक्स को किडनैप करते थे और उन्हें गाय बकरी की तरह बेचते थे। बट फॉर्चुनेटली अब दुनिया के सारे गवर्नमेंट्स मानते हैं कि हर लाइफ कीमती है और उसे प्रोटेक्ट करना बहुत जरूरी है। इसे प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ बेसिक राइट्स और fundamental rights लॉ के स्वरूप में लाए गए हैं। आजादी के बाद भारत ने भी अपने हर एक सिटीजन के लिए कुछ fundamental rights प्रोवाइड किए हैं। There are in all six fundamental rights. पहला, राइट टू इक्वालिटी। इसका मतलब कानून की नजरों में हर एक व्यक्ति समान है। फॉर एग्जाम्पल, एक आदिवासी लड़की को वैसे ही ट्रीट किया जाएगा जैसे कि एक आदिवासी लड़के को। दूसरा, the right to freedom. Under this the citizens have the freedom to even criticise the government. In short, citizens बिना डरे गवर्नमेंट के अगेंस्ट भी खड़ी हो सकती है। तीसरा, द राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन. किसी भी व्यक्ति का नुकसानकारक फायदा ना उठाया जाए, इसीलिए यह फंडामेंटल राइट कारगर है। चौथा, the right to freedom of religion. Under this हर नागरिक बिना डरे अपना रिलीजन फॉलो कर सकता है। सो मुस्लिम्स रमजान में रोजा, क्रिश्चियंस लेंट में फास्ट और हिंदूज नवरात्रि में उपवास रखते हैं। पांचवा, कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स। हमारी सोसाइटी में कुछ कास्ट और ट्राइब्स के लोग अन्य मेजॉरिटी पॉपुलेशन की तरह तरक्की करें, ये इस पर्टिकुलर राइट के पीछे का मकसद है। And last, the right to constitutional remedies. Under this हर व्यक्ति को यह हक है कि वो कोर्ट में अपील करे अगर उसे लगता है कि उसकी जान को खतरा है या फिर उसके कोई अन्य fundamental Rights का उल्लंघन हुआ है। Thank you and stay informed.